सो है माई फैमिली क्या हाल आप सब लोगों का उमीद करता हूँ आप सब लोग बढ़िया होंगा हम ऐसा बढ़िया रहना तो गाईज अप सब लोगों के बहुत जादा कॉमेंट करने के बाद मैं अप सब लोगों के लिए फाइनल ये वाला वीडियो ला चुका हूँ कि अच्छा हेट सब लोगों को आज मैं ये चीज बताऊंगा और गाईज मैंने बहुत सोचा समझा कि आप सब लोगों को कैसे समझा हूँ तो इसके लिए ही गाईज मुझे थोड़ा बहुत इस वीडियो को लाने में टाइम लग गया तो गाईज प्लीज डोंट माइंड औ सब्सक्राइबर्स के बहुत ज्यादा करीव हूँ आप सब लोग मेरे चैनल में देख सकतो कि मेरा सब्सक्राइबर्स कितना ज्यादा मतलब कितना कम है आप सब लोग वीडियो को तो देखते हो पर सब्सक्राइब नहीं करते तो प्लीज सब्सक्राइब कर दो वीडियो को और जो bell icon को उसके एकदम ठोक के all पे रख दो ताकि इस तरह की नए नए वीडियो आप सब लोगों को देखने को मिले so without wasting any time let's start the video तो guys पहले मैं आप सब लोगों को अपना जो mouse है इसका full feature आप सब लोगों को बता देता हूं और इस mouse का जो model number है और यह कौन से company का यह भी मैं आप सब लोगों को बता देता हूं तो guys यह मेरा mouse है यह है anti sports का और इसलिए model number आप सब लोग देख सकते हो GM320 और guys इसका high DPI है guys यहाँ पर देख सकतो 12800 DPI तक यह mouse ले जा सकता है आप सब लोगों तो अगर आप सब लोग चाहो तो इस mouse को खड़िद सकते हो पर इसका price है 1100 रूपीज पर मैंने इसको साड़े 700 में खड़िदा था offer में और guys यह currently अभी unavailable है तो guys मैं आप सब लोगों को इसका पहले जो DPI settings है मैं पहले आप सब लोगों को वह दिखा देता हूँ guys थोड़ा सधियान गई यहाँ पर देखो यहाँ पर जो 7 DPI level से मतलब मैं DPI को 7 बड़ चेंज कर सकता हूँ तो guys देखो यहाँ पर जो सबसे low DPI मतलब DPI जिससे start होता है 1000 DPI से start होता है उसके बाद 1200 होगा उसके बाद चौबीससों होगा उसके बाद 3400 होगा उसके बात 4000 इंड में 12800 होगा और guys अगर आपसब सब्सक्राइब एकदम लोगों को पता ही होगा मैं एकदम लोग यूज करता हूँ है इसका प्रूब मैंने आप सब लोगों को पहले कुछ वीडियो में दे रहा है तो गाइस चलो आप सब लोगों को तो डीपाइब लेवेल्स मेरे यह वाले जो मामस का मैंने दिखा दिया आप सब लोगों को अब मैं चलता हो गेम के अंदर और इस डीपाइब को कैसे चेंज करते हैं मैं आप सब लोगों को बतता होंगा तो गाइस देखो तो गाइस आप सब लोग देख सकते हो मैं गेम के अंदर आ गया हो और यहां पर देखो यहां पर यहां पर वाला बटन देख सकते हो ये जो उपर वाला बटन है कि ये है dpi बटन और यहां पर नीचे वाला बटन है इसके आप लोग ये जो यह लाइट आप सब लोग यह जल रहा है इसको चेंज कर सकते कुछ इस तरह से देखो गाई अब देखो गाई इसका तो कोई बात नहीं है तो गाईज आप सब लोग कैसे थोड़ा सा हिलाना ठीके गाईज उसके बाद अगर यहाँ पे जो यह बाला माउस करजर बहुत जादा जोर से हिलता है तो आप सब लोग यह समझ लेना कि आपका जो माउस डीपियाई है वह बहुत जादा हाई है तो गाईज यहाँ पे देखो मैं अपने माउस को हिला रहा हुआ और माउस का जो कर जा रही है थोड़ा सा हिल रहा है मतलब यह मेरा जो DPI है एकदम नॉर्मल है यह आप सब लोग कह सकते हो यह दम लो DPI है तो आप मैं यहाँ पर क्या करूंगा यहाँ पर यह यह DPI वाला हो जागा लगवग यह DPI 1600 DPI हो गया और यहाँ पर देखो मैं माउस को थोड़ा मूव कर रहा हूं और माउस का करजर है कितना जादा मूव हो रहा है और फिर से मैं यहाँ पर जो नंबर 4 स्टेश पर डाल दिया हो DPI बटन्स को तो यहाँ पर देखो मैं थोड़ा सा दबा रहा हूं मतलब हिला रहा हूं और कितना जादा माउस का करजर हिल रहा है आप सब लोग यहाँ पर देख सकते हो और यह मैंने डाला लेवल 5 पर और यहाँ पर देखो फीड से यह मैंने मतलब मेरा जो डिफॉल्ट DPI सेटिंग्स है वो हो गया और गाईज मैं आप सब लोगों को एक और बात बता दूँ वहाँ पर जो 12800 DPI दिखा रहा था वो सिर्फ PC में ही सेट करना पॉसिबल है क्योंकि यह मोबाइल में नहीं किया जा सकता क्योंकि मोब का हाई है तो दो बार या तीन बार दबा के जब आप सब लोगों को मतलब समझ आए कि आप सब लोगों का जो यह माउस करजर है यह थोड़ा सा हिल रहा है मतलब बहुत कम हिल रहा है तो आप सब लोग वैसे ही अपने DPI को रहने देना जैसे ही गाईज मेरा जो 1000 DPI है वो पहले ही मतलब फिर से इस कंडिशन में आ गया है और अगर आपको लगता है कि 1000 DPI आप सब लोगों के लिए बहुत कम है तो फिर से आप सब लोग क्या करना DPI को एक लेबल अप कर देना और आप सब लोग थोड़ा सा DPI को अपने जादा कर लेना लेकिन मैं आप सब लोगो सेंसिटिवीटी को समहाली नहीं पाऊ गए तो मैं आप सब लोगों को यही रेकमेंड करूंगा या तो 1000 DPI मेरे जैसा करो या फिर 1200 या 1600 इन जैसे इन दोनों में से कोई भी एक आप सब लोगों को DPI सेट करना पड़ता है भाई लोग आप सब लोग तो समझ चुके हो कि मोबाइल मतला माउस का जो DPI है यह आप सब लोग मोबाइल में कैसे सेट कर सकते हो तो गाईज यह वीडियो अगर आप सब लोगों को अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर दाना क्यूंकि इस तरह के वीडियो बनने में बहुत ज्यादा मेहनद लगती है तो गाईज आज के लिए बस इतना ही मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी और टीप्स और टीप्स के साथ तक तक स्टे सब्सक्राइब बाई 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 लव यू ओल